sultanganj अगवानी घाट पुल ध्वस्त होने के मामले में पटना हाई कोर्ट ने S P Singla construction कंपनी के एमडी को विशेषज्ञों की टीम के साथ 21 जून को तलब किया है। साथ ही राज्य सरकार से अब तक की गई कार्रवाई की रिपोर्ट मांगी है। अवकाशकालीन जज पूर्णेंदु सिंह की एकल पीठ ने बुधवार को ललन कुमार की ओर से दायर लोकहित याचिका पर सुनवाई की। कोर्ट को बताया गया कि sultanganj अगवानी घाट 1710 करोड़ रुपए की लागत से बन रहे 3.16 किलोमीटर के फोर लेन पुल का निर्माण 2015 में शुरू हुआ था। पुल निर्माण का कार्य 2019 में पूरा होना था, लेकिन घटिया निर्माण सामग्री के इस्तेमाल से पुल दो बार गिर चुका है। उनका कहना था कि पुल गिरने के बाद से एक गार्ड लापता है, उसके परिजनों को समुचित मुआवजा दिया जाए। साथ ही पूरे मामले की जांच हाईकोर्ट के जज से कराने की गुहार लगाई गई है। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि न्यायालय जनता के हितों की रक्षा करने और सार्वजनिक धन के दुरुपयोग को लेकर चिंतित है। कोर्ट ने निर्माण कंपनी को पुल निर्माण से जुड़ी कई महत्वपूर्ण जानकारी देने का आदेश दिया है। कोर्ट ने पुल की कुल लंबाई सहित वहां गंगा की धारा की प्रकृति, नींव की जगह मिट्टी के स्तर की प्रकृति और व्यवहार की रिपोर्ट पेश करने को कहा है। इसके साथ ही पुल के निर्माण कार्य में आ रही दिक्कतें, पुल गिरने से पर्यावरण को हुए नुकसान, डीपीआर की पूरी रिपोर्ट, भूवैज्ञानिक प्रमाण पत्र और भू सर्वेक्षण तलब की है। आपको बता दें, कोर्ट ने कहा कि S P Singla कंपनी को 23.16 किलोमीटर लंबा पुल और उससे जुड़ी सड़क का निर्माण राज्य सरकार ने दिया है। इसमें से 3.16 किलोमीटर का निर्माण कार्य 2 मई 2015 से गंगा नदी पर 1710 करोड़ रुपए की लागत से शुरू किया गया था। कोर्ट का कहना था कि पुल गिरने के मामले में राज्य सरकार ने अधिकारियों और निर्माण एजेंसी के खिलाफ गंभीर कार्रवाई की है। अब तक की कार्रवाई पर राज्य सरकार से भी रिपोर्ट तलब की है। आपको बता दें कि कोर्ट ने कौन-कौन सी जानकारियां पेश करने का आदेश दिया है। राज्य और केंद्र सरकार के अनुमोदित वैज्ञानिक निकाय द्वारा प्रस्तुत मृदा अन्वेषण फाउंडेशन विवरण के अलावा हाइड्रोलॉजिकल डेटा जो आईआईटी के विशेषज्ञ के साथ केंद्र व राज्य सरकार की एजेंसियों द्वारा अनुमोदित डिजाइन रिपोर्ट भी मांगी है। निर्माण स्थल पर मॉडल अध्ययन और उपयुक्त संरचना को उचित पाया गया है या नहीं, इसकी भी जानकारी मांगी है। निर्माण कार्य में प्रयुक्त सामग्री की क्रय रसीद, भुगतान का पूरा ब्यौरा तलब किया गया है। कंपनी को 2014 से मार्च 2023 तक वर्तमान परियोजना से संबंधित बैलेंस शीट और कंपनी के रजिस्ट्रार के समक्ष प्रस्तुत अपनी वार्षिक रिपोर्ट भी कोर्ट में प्रस्तुत करने के आदेश दिए गए हैं।
एक बार फिर से आपको बता दें, sultanganj अगवानी घाट पुल ध्वस्त होने के मामले में पटना हाई कोर्ट ने S P Singla कंस्ट्रक्शन कंपनी के एमडी को विशेषज्ञों की टीम के साथ 21 जून को तलब किया है। साथ ही राज्य सरकार से अब तक की गई कार्रवाई की रिपोर्ट मांगी है। अवकाशकालीन जज पूर्णेंदु सिंह की एकल पीठ ने बुधवार को ललन कुमार की ओर से दायर लोकहित याचिका पर सुनवाई की है।